केंद्रे इसपातर राज्यमंत्री फगन सिंग कुलस्ते ने आगामी विधान सभा चुनाव में विजेपी की सरकार बनने का दावा किया है फगन सिंग कुलस्ते ने कहा कि कौन कहता है इससे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला है विधान सभा चुनाव में भाजपा के रिकॉर पराज से मुलाकात कर महायग के सफल आयोजिन की बढ़ाई दी केंद्री मंद्री ने चुनाव के समय भाजबा छोड़कर अन्य दलों में शामिल होने वाले नेताओं को लेकर कहा कि भार्तिय जंता पार्टी का विस्थार हुआ है ऐसी स्थिति में सबको खुश रखना कथिन संगठन का नियम और सीमाय तेहम उसी को ध्यान में रखते हुए पार्टी के मुख्या काम करते हैं कौन कहां जा रहा है इससे कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता निश्यत रूप से पार्टी मध्यप्रदेश में पूर्ण भाहुमत के साथ सरकार बनाईगी अज तक मध्यप्रदेश के बारे में एक विकास बड़ा मॉडल बनाया है और इसको लेकर कि हम चुनाओ को लड़ने वाले हो इसके लोग कोई इधर जा रहा है उदर जा रहा है उससे कोई बड़ा अंतर नहीं है सरकार बनाएंगी या पंडेट परसेंड मान की ज़िए यह अभी नोगंबर में जो चुनाओंगी जब प्रडाम आएंगे तब ज्यान में आएगा कि वरतमान संसत भवन का निर्मांड अंग्रेजों के द्वारत किया गया था जिसमें चंद घंटे भी बैठना दुश्वार हो जाता है लेकिन जो नया संसत भवन का निर्मांड हुआ है उसमें निम्न सुवधाय उपलब्ध है भाविश्य को देखते हुए इस भवन का न मध्यप्रदेश के महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश्य से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने के आवश्यक्ता भी नहीं है दस जूल को पहली किस्त बेहनों के खाते में आजाएगी एक हजार रुपएया की पहली किस्त योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेल्प लाइन डंबर 0755 2700800 एवं वेबसाइट cmlaadlibehna.mp.gov.in पर राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेशकर हम करते हैं सट्यका अनवेशा दखल नीउज आपके हफ्रे आप देख रहे हैं दखल नीउज